रूस Ukraine युद्ध में 4 जून 2023 को यूक्रेनी सेना ने रूस पर जवाबी हमले शुरू किए थे, जिसे काउंटर ऑफेंसिव का नाम दिया गया था। Ukraine की जवाबी कार्रवाई को अमेरिका ने डिजाइन किया था। अमेरिका की रणनीति थी कि Ukraine रूसी कब्जे वाले क्रीमिया पर भयानक हमले करे, जिससे रूसी सेना पीछे हटने पर मजबूर हो जाए। और इसी कड़ी में यूक्रेनी सेना ने हवाई ड्रोन्स और समुद्री ड्रोन्स से रूसी सेना को दहला दिया था। उसने कई बार अमेरिकी मेड सी ड्रोन से कर्च ब्रिज को भी उड़ाने की कोशिश की थी, जिससे रूस की सप्लाई लाइन को बाधित किया जा सके। अगस्त और सितंबर में भी यूक्रेनी सेना ने क्रीमिया में रूस के ब्लैक सी सैन्य अड्डे पर तगड़ा हमला किया था, जिसमें उसके कई सैनिक घायल और शिप डॉक क्षतिग्रस्त हो गया था, जिसके बाद से ही रूस Ukraine के समुद्री ड्रोन्स की काट निकालने में जुटा हुआ था। और इसी कड़ी में अब रूस ने एक वीडियो जारी करके बड़ा दावा भी किया है। दरअसल रूसी रक्षा मंत्रालय ने एक वीडियो जारी किया है, जिसमें रूस का अपग्रेडेड सुखोई 35M लड़ाकू जहाज क्रीमिया के तटवर्ती इलाकों में पेट्रोलिंग करता हुआ दिख रहा है। इसी दौरान उसके सामने Ukraine का एक समुद्री ड्रोन आता है, जिसे रूस के सुखोई 35 और सुखोई 24M fighter jet नेस्तनाबूद कर देते हैं। रूस का दावा है कि लड़ाकू जेट्स और फ्रंटलाइन बॉम्बर्स ने Ukraine के कई हाई स्पीड ड्रोन्स को एयरक्राफ्ट बंदूक या एरियल बॉम्बर्स से तबाह किया है। रूस का कहना है कि S U thirty S M लड़ाकू जहाज भी क्रीमिया में यूक्रेनी ड्रोन्स के खिलाफ कारगर साबित हो रहा है। कई मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया गया कि ब्लैक सी में रूस के इन फाइटर जेट्स ने न सिर्फ सफलतापूर्वक यूक्रेनी ड्रोन्स को चिन्हित किया, बल्कि उन्हें मौके पर ही नष्ट भी किया है। आपको बता दें कि बीते दिनों में Ukraine ने समुद्री ड्रोन्स हमले बढ़ा दिए हैं, क्योंकि ये न सिर्फ बेहद ही सस्ते हैं, बल्कि इनमें भारी मात्रा में विस्फोटक भी भरा जा सकता है। Ukraine ने इन समुद्री ड्रोन्स के जरिए रूसी युद्धपोत, तेल टैंकरों और नौसैनिक अड्डों पर कई बड़े हमले किए हैं, जिससे रूस की नौसेना रणनीति काफी मुश्किलों में दिख रही थी। बड़ी बात यह है कि रूसी सेना इन ड्रोन्स को इंटरसेप्ट नहीं कर पा रही थी और इसी वजह से रूसी नौसेना को अपनी रणनीति बदलनी पड़ी। अब रूसी नौसेना ने ब्लैक सी में निगरानी को बढ़ा दिया है और वो यूक्रेनी ड्रोन्स को उनके टारगेट तक पहुंचने से पहले ही इंटरसेप्ट कर रही है ताकि नुकसान को रोका जा सके।